एन की हिक्स ये चैनल से सवाल है, क्या हमारे यहाँ जो विज्ञान शिक्षक होते हैं वो अगर सही मायने में वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखने वाले नहीं है तो क्या उनको हमने विज्ञान पढ़ा देने, विज्ञान पढ़ाने के लिए रखना चाहिए? क्योंकि ये लोग कई ऐसी बातें कहते हैं, अंधविश्वासी बातें कहते हैं, जहाँ विज्ञान खत्म होता है वहाँ से अध्यात्म शुरू होता है, ऐसी भी बातें वो कहते हैं। हम बहुत विचित्र परिस्थिति में भारत जैसे देश में हम जी रहे हैं। एकदम आधुनिक प्रगत एरोप्लेन लेने के लिए फ्रांस में हमारे गृह मंत्री जाते हैं, राफेल, और उसका उद्घाटन करने के लिए, स्वागत करने के लिए फ्रांस में जाकर वहां नींबू मिर्ची उसको लगाते हैं। हमारे देश के एक बड़े साइंटिस्ट राष्ट्रपति बनते हैं, अब्दुल जी कलाम, जिनका जीवन सही मायने में एक आदर्श जीवन रहा है। बहुत गरीबी और प्रतिकूलता में उन्होंने सब कुछ अपने जीवन में मेहनत से प्राप्त किया है। बहुत व्यापक उदार दृष्टिकोण रखने वाले इंसान है। बाकी सभी चीजें बहुत अच्छी है, लेकिन पहला काम उन्होंने क्या किया? राष्ट्रपति बनने के बाद में भारत सरकार का विमान लेकर वो पुट्टपार्थी में सत्य साई बाबा के दर्शन को गए, उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए गए। ये सत्य साई बाबा कौन है? मामूली रास्ते पर का जादूगर जिस ढंग से चमत्कार करता है वैसे चमत्कार कर कर लोगों को ठगने वाला, उसके दर्शन के लिए गए। हमारे यहाँ विजय भटकर नाम के एक बहुत बड़े साइंटिस्ट माने जाते हैं, महाराष्ट्र के हैं। उन्होंने महासंगणक बनाया ऐसा कहते हैं, लेकिन बहुत अंधविश्वासी व्यक्ति। उनके कई स्टेटमेंट्स पूरे अंधविश्वास से भरे रहते हैं। वे कहते हैं कि जहां से आध्यात्म यानी जहां विज्ञान खत्म होता है वहां से आध्यात्म शुरू होता है। ये हमारे देश की स्थिति है। यहाँ के वैज्ञानिक और वैज्ञानिक दृष्टिकोण, इसका कोई संबंध एक दूसरे के साथ में नहीं है। आपको अपवाद मिलेंगे जयंत नारळीकर जैसे, लेकिन जो साइंटिस्ट माने जाते हैं उनकी विचारधारा भी साइंटिफिक है, ऐसा आपको अपने भारत में नहीं मिलेगा। क्योंकि भारत जैसे देश में बचपन से ये संस्कार डाले जाते हैं कि ये विज्ञान अलग चीज है, उसके लिए जो नियम आपको उपयोग में लाने हैं वो आप लैब में लाइए ना। वो विज्ञान के क्षेत्र में वो सोच रखी है, अध्यात्म के क्षेत्र में ये सोच रखनी ही नहीं है। और जो लोग पहले से ही ये संस्कार के कारण अपने दिमाग के दो हिस्से करवा लेते हैं, वो फिर विज्ञान के कोई भी नियम आध्यात्मिक क्षेत्र में अप्लीकेबल नहीं कर पाते और इसलिए पूरे जीवन में अंधविश्वासु रहते हैं। तो ये अगर इस देश के बड़े-बड़े लोगों की स्थिति है, हमारे राजनाथ सिंह वहां जाकर नींबू मिर्ची लगाते हैं, नींबू मिर्ची किस लिए लगाते हैं? आत्मा का प्रकोप ना हो इसलिए, यानी वो आत्मा राफेल में गड़बड़ी करने वाला, इतना आधुनिक तंत्रज्ञान वाला विमान, एरोप्लेन। और बहुत पढ़ी लिखी हमारी अर्थमंत्री आज की कहती है निर्मला सीतारामन कि ये हमारी भारतीय संस्कृति है, नींबू मिर्ची लगाना, फ्रांस में जाकर लगाना, आत्मा को रोकना, ये हमारी संस्कृति है, ताकि आत्मा का प्रकोप ना हो उस विमान में, एरोप्लेन में। अब क्या कहें इसको, ये हमारा देश है, ये फैक्ट्स। मेरा खुद का अनुभव ऐसा है कि विज्ञान पढ़ने वाले लोगों को विज्ञान का भी बहुत अच्छा ज्ञान नहीं होता है, मर्यादित ज्ञान होता है, वैज्ञानिक सोच उनकी नहीं होती है। उससे ज़्यादा आर्ट्स फैकल्टी के लोगों में थोड़ी बहुत सोच करने की क्षमता दिखती है, क्योंकि उनके शायद एजुकेशन का वो हिस्सा होता है। क्योंकि हमारे यहाँ विज्ञान पढ़ाने की सिस्टम ही वैसी है। मैं विज्ञान का छात्र था इंटर साइंस तक का, मेरे किसी अध्यापक ने वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या होता है कभी सिखाया नहीं, वैज्ञानिक सोच क्या होती है, रिसर्च मेथोडोलॉजी क्या होती है, कभी हमको सिखाया गया नहीं। खुद रट कर आते थे, क्लास में रट कर बोलते थे और हमको भी रटने को लगाते थे। अब जिस देश में विज्ञान की पढ़ाई इस ढंग से होती है और विज्ञान का मतलब केवल परीक्षा में मार्क्स प्राप्त करना है, तो उस देश में हमें कैसे बड़े-बड़े साइंटिस्ट मिलेंगे? इतने बड़े पैमाने पर उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले भारत में उच्च शिक्षित लोग हैं कि सारे दुनिया से सबसे बड़े साइंटिस्ट हमारे देश में होने चाहिए थे, लेकिन नहीं है। बहुत मर्यादित साइंटिस्ट। और वो साइंटिस्ट को भी हम जांचने जाएंगे तो वो कहीं तो भी अमेरिका में पढ़ के आए हैं, अमेरिका के रिसर्च में कई सालों तक काम करके आए हैं, किसी देश में ब्रिटेन में काम करके आए, यही हमको दिखेगा। भारत में ही बचपन से रहा, यहीं पर सब कुछ हुआ, ऐसे बहुत कम साइंटिस्ट हमको मिलेंगे, क्योंकि वैज्ञानिक सोच को हम यहाँ पर बढ़ावा नहीं देते हैं। ये फैक्ट, ये इसके पीछे का कारण है। वो विज्ञान शिक्षक को वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या होता है, साइंटिफिक मेथड क्या होती है, बिल्कुल पता नहीं होता है। ना उसको कभी सिखाया जाता है, ना उसके एजुकेशन का हिस्सा होता है, ना ही उस पर यह जिम्मेदारी होती है कि अपने बच्चों को यह सिखाया जाए। इसके बारे में हम बहुत ही बहुत ही लापरवाह हैं।
वैज्ञानिक दृष्टिकोण ये हमारे ड्यूटीज में हमने बहुत पहले स्वीकारा, इंदिरा गांधी जी के ज़माने में स्वीकारा। Scientifictemper, spirit of inquiry, humanity and reform, ये हमारे जीवन का हिस्सा बनाना चाहिए, ये हमारी ड्यूटीज डाली गई। लेकिन वो एजुकेशन में कभी नहीं आए। जब वो एजुकेशन में आएगी, टीचर्स के ट्रेनिंग होंगे, मैं उनको दोष नहीं देता हूं। अब जो मुझ पर बचपन से संस्कार है वही लेकर मैं चलता हूं। अब मुझे पता ही नहीं है कि ये बातें झूठी है, ये बातें गलत है, इसको मैंने नकारना चाहिए। तब तक हम ये आरोप भी नहीं कर सकते विज्ञान टीचर को कि वो डेलिबरेटली अंधविश्वास फैला रहे हैं। उनको सही में लगता है कि विज्ञान जो है वो ठीक है, लेकिन बस विज्ञान खत्म होता है वहां से अध्यात्म शुरू होता है। ये उनको सही में अंदर से लगता है। पूरे भारत में इस वाक्य के खिलाफ बोलने वाला मैं अकेला व्यक्ति हूं। विज्ञान के नियम अध्यात्म से लेकर धर्म के हर क्षेत्र में लागू होता है, कहने वाला मैं अकेला हूं। अब ये कोई विज्ञान के लिए नई बात तो है नहीं, ये लड़ाइयाँ तो पूरे दुनिया में हो चुकी है, लेकिन हमारे भारत में कोई कहता नहीं। जिनको समझता है उनको कहने की जिम्मेदारी नहीं है, बाकी लोगों को समझता नहीं इसलिए कहते नहीं है। अब मेरा काम है इसलिए मैं कहने की कोशिश करते रहता हूं। ये काम तो वैज्ञानिकों का है ना, लेकिन हमारे वैज्ञानिकों पर ऐसी कोई जिम्मेदारी नहीं। अकेले मिलते हैं पूरे देश में एक आधे दो तीन वैज्ञानिक हैं जो बोलते हैं जाहिर तरीके से, एक उनमें जयंत नारलीकर है। तो ये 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 हमारे यहाँ की मर्यादा है। इसलिए अगर आप सोचोगे कि ये विज्ञान विज्ञान शिक्षकों को पढ़ाना हम बंद करवा दे तो उससे क्या हाल होने वाला है? भाई उनके भी तो ट्रेनिंग की आवश्यकता है ना। एक बार ठीक ढंग से ट्रेनिंग मिले, उनको मन के सभी उनके सवालों का हल हो जाए तो वे भी बदल सकते हैं, इंसान बदल सकता है, विचारों में बदलाव ला सकता है। ये हमने समझ लेना चाहिए, उनके ट्रेनिंग का हिस्सा बनाना चाहिए। और फिर उसके बाद अगर कोई गलत ढंग से पढ़ाता होगा क्लास में तो वो सीधा उसको निकाल बाहर फेंकना चाहिए। भाई आपको इस काम के लिए रखा गया है, ठीक है, आप अलग-अलग मत लोगों के सामने रखते हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन ये सच है और ये झूठ है, ऐसा विज्ञान के खिलाफ अगर आप बोलते हो तो फिर आपको नहीं रखा जाएगा। ये फिर ये शर्तें उनके बारे में अमल में लाई जा सकती है। लेकिन ये किसी सरकार ने जब शुरू करेंगे तब संभव होगा। अभी तो सरकार बदलती रहती है और अंधविश्वास को बढ़ावा देने का काम करने वाली सरकार रहने के बाद में तो उसी को बढ़ावा देती है।
तो इसलिए ये एजुकेशन में लाने के लिए तब संभव होगा जब सरकारें इस ढंग का निर्णय ले पाएगी। महाराष्ट्र में ये आशा बहुत अच्छे ढंग से निर्माण हुई थी, क्योंकि jadutona विरोधी कानून जिस दिन महाराष्ट्र में सम्मत हुआ उसके बाद में वो महाराष्ट्र का कानून होने के कारण वो एजुकेशन में लाया जा सकता था और उसके जरिए वैज्ञानिक दृष्टिकोण की एक पृष्ठभूमि तैयार की जा सकती थी। लेकिन ये कानून की खासियत ऐसी रही कि कानून बना और गवर्नमेंट बदल गई जो अंधविश्वास को कायम रखना चाहती थी। अब शायद नई गवर्नमेंट आई है तो महाराष्ट्र कुछ अलग ढंग से सोच सकता है, अलग ढंग से निर्णय ले सकता है। और मैं इतना कहता हूँ कि पाँच साल तक अगर पूरे स्कूल कॉलेजेस के बच्चों को वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या होता है, साइंटिफिक मेथड क्या होती है, किस ढंग से वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विचार करना चाहिए, ये बातें अगर ठीक ढंग से पहुंचाई गई, टीचर्स के पास पहुंचाई गई, तो धीरे धीरे पूरा एजुकेशन भी बदलेगा, एजुकेशन का स्वरूप भी बदलेगा और अंधविश्वास भी निकल जाएंगे। ये संभव है।